दोस्तों, ये है vending machine का टेस्ट सेटअप। तो यहाँ पर हमने इस circuit को डेवलप किया है। इसके माध्यम से आप पूरी vending machine को डिज़ाइन कर सकते हैं। यहाँ पर हमने डेमो के लिए दो मोटर्स लगाई है और ये एक कॉइन एक्सेप्टर है। तो इसे हम 12 वोल्ट से पूरे सिस्टम को पावर दे रहे हैं। तो अब हम इसमें जैसे ही पाँच रुपये का कॉइन डालते हैं, ये देखिए ये मोटर रन होती है और साथ में ये लाइट भी ग्लो होती है। और सेकेंड टाइम जब हम कॉइन डालते हैं तो अब ये दूसरी वाली मोटर रन होती है। तो यहाँ पर हमने जितनी मोटर्स लगाई है वो अल्टरनेटिवली रन होगी। जैसे कि दो मोटर लगाई है तो एक बार ये मोटर चलेगी, दूसरी बार ये चलेगी। और ज़्यादा अपन मोटर लगाएंगे तीन, चार या पाँच, तो फिर वो मोटर वन बाय वन चलेगी। तो अभी इसमें हमने पाँच का कॉइन डाला है। अब जैसे हम दो रुपये के कॉइन डालते हैं तो यहाँ पर काउंटिंग में टू आ गया है। फिर से दो डालते हैं, काउंटिंग में फोर आ गया। और अब हम इसमें एक रुपये का कॉइन डालते हैं तो टोटल पाँच हो गया काउंट, और ये फिर से मोटर स्टार्ट हो जाएगी। तो यहाँ पर हम पाँच का कॉइन भी डाल सकते हैं या फिर खुले भी डाल सकते हैं। और यहाँ पर हम अमाउंट को भी सेट कर सकते हैं और ये डिवाइस फुल्ली configurable है। तो अब हम इस वीडियो में इसका पूरा डेमो दिखाएंगे और साथ में ये भी बताएंगे कि आप इससे पूरी एक vending machine कैसे डेवलप कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों, हमने जो circuit डेवलप किया है वो इस टाइप का आएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि ये दो बटन हैं, तो इन बटन से आप कॉन्फ़िगरेशन कर सकते हैं। और इसके अलावा यहाँ पर कनेक्टर लगाए गए हैं। यहाँ पर इन कनेक्टर के माध्यम से आप मोटर्स और दूसरे कंपोनेंट्स को कनेक्ट कर सकते हैं। तो जैसे कि मैं आपको बता देता हूँ कि यहाँ से आप ये नंबर वन पे है, इससे आप 12 वोल्ट कनेक्ट कर सकते हैं, ये ग्राउंड, और ये थर्ड नंबर पिन है, इससे आप कॉइन एक्सेप्टर का आउटपुट कनेक्ट करेंगे। और ये जो इधर पिन है, इसके माध्यम से आप कॉइन एक्सेप्टर के ग्राउंड पिन को कनेक्ट करेंगे। और इसके अलावा ये पांच पिन्स मोटर्स के लिए हैं, तो इनमें आप जितनी चाहे उतनी मोटर्स यूज़ में ले सकते हैं, एक, दो, तीन, चार या फिर पाँच, वो आपके रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग होगा। और ऐसा नहीं है कि हम आपको कॉन्फ़िगर करके भेजेंगे, आप खुद ही इसे कॉन्फ़िगर कर सकते हैं इन बटन्स के माध्यम से। और यहाँ पर एलसीडी के लिए पिन्स है, तो आप चाहें तो हमसे भी एलसीडी के साथ परचेज कर सकते हैं या फिर बिना एलसीडी के भी परचेज कर सकते हैं। तो इस तरह से ये एलसीडी इसमें इंसर्ट हो जाएगी। और यहाँ पर इन इस ये स्क्रू के लिए होल्स दिए हुए हैं, तो इन होल्स के माध्यम से आप स्क्रू लगाकर इसको फिक्स कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको स्पेसर लगाना कंपलसरी है। और इन कंपोनेंट्स के बारे में आपको थोड़ी सी जानकारी दे देते हैं। ये एट मेगा आईसी है और यहाँ पर एक वोल्टेज रेगुलेटर लगा रखा है, तो आप इसके इनपुट में 12 वोल्ट तक दे सकते हैं और साथ में एक बजर भी है, तो इससे आपको थोड़ा अच्छा सा इफ़ेक्ट मिलेगा, साउंड इफ़ेक्ट। जैसे ही आप बटन को प्रेस करेंगे तो उसके साथ ये बीप का साउंड जनरेट करेगा। तो चलिए दोस्तों, अब हम देखते हैं कि इस सर्किट में क्या-क्या फीचर है और आप इसे कैसे यूज़ में ले सकते हैं। तो सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि हमारे पास जो कॉइन एक्सेप्टर है इसमें टोटल सिक्स टाइप के कॉइन हम कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। तो इसका आउटपुट इसमें मिलेगा और उसके अकॉर्डिंग ये मोटर्स रन होगी। अब दोस्तों सबसे पहले हम इस सर्किट का कॉन्फ़िगरेशन आपको सिखा देते हैं। तो इस तरफ जो बटन है इसे हम लॉन्ग प्रेस करते हैं तो हमारे पास रिफ़िल मशीन का ऑप्शन आता है। तो फिर से हम बटन को प्रेस करते हैं तो ये मशीन रिफिलिंग हो जाती है। तो अभी देखिए यहाँ पर अवेलेबल सिक्सटी है। तो हमने टोटल टू मोटर्स यूज में ली है और हर एक मोटर के साथ हमने प्रोडक्ट की कैपेसिटी रखी है, वो है थर्टी पीस। तो यहाँ पर टोटल सिक्सटी आ गया। तो ये तो इसकी रिफिलिंग की प्रोसेस हो गई, लेकिन आप जब इसे मशीन में इंस्टॉल करते हैं तो आप अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग इसे कॉन्फ़िगर कर सकते हैं, जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ। इस बटन को हमने लॉन्ग प्रेस किया तो हमारे पास यहाँ ऊपर लिखा है प्लीज़ सेलेक्ट और नीचे अमाउंट का ऑप्शन आ गया। तो यहाँ पर फाइव I N R है, मतलब कि हम पाँच रुपये के लिए इसको सेटअप कर, कर रखा है। तो अब हम इस बटन को प्रेस करते हैं तो देखिए ये वैल्यू इंक्रीज हो रही है। तो हम यहाँ पर एक रुपये से लेकर दस रुपये तक की अमाउंट को सेट कर सकते हैं। मतलब कि आप यहाँ पर वैल्यू अगर एक रुपये रखते हैं तो एक रुपये के कॉइन में भी आप आइटम को डिस्पेंस कर सकते हैं और इस वैल्यू को हम एक से दस तक सेट कर सकते हैं। ठीक है, तो अभी मैं इसको पाँच रहने देता हूँ। तो फिर हम इस वापस इस बटन को प्रेस करते हैं तो देखिए यहाँ पर आ गया मोटर्स। तो इसमें हम मैक्सिमम पाँच मोटर्स को हम सेलेक्ट कर सकते हैं। तो फ़िलहाल मैंने दो मोटर्स रखी है। तो अभी मैं जैसे ही इस बटन को प्रेस करता हूँ यहाँ पर नंबर्स इंक्रीज़ हो जाएंगे और मैक्सिमम नंबर पाँच आ जाएगा और फिर से प्रेस करने पर यहाँ पर वन आ जाएगा। तो मैं फिर से यहाँ पर टू ही सेट कर देता हूँ क्योंकि हमारे पास अभी डेमो के लिए दो मोटर्स अवेलेबल है। दोस्तों इसके साथ आपको एक चीज़ और ध्यान देना है कि अगर हम यहाँ पर मोटर्स का नंबर पाँच रख देते हैं तो इस एलईडी को हमें हटाना पड़ेगा। दोस्तों ये जो एलईडी है ये जहाँ पर कोई भी प्रोडक्ट डिस्पेंस होगा उसके ऊपर लगाई जा सकती है, ताकि जैसे ही मशीन से कोई प्रोडक्ट बाहर निकले तो वहाँ पर लाइट ग्लो हो जाए, तो जो कस्टमर है उसको पता चल जाए कि यहाँ से हमें जो प्रोडक्ट है वो उठाना है। तो अगर आप चार मोटर यूज़ में लेते हैं तो इस एलईडी को आप यूज़ में ले सकते हैं, बट अगर पांच मोटर यूज़ में लेते हैं तो उस कंडीशन में ये एलईडी आपको हटाना पड़ेगा क्योंकि हमारे पास वो लिमिटेड पिन्स ही है।
अब हम वापस इस बटन को प्रेस करते हैं। अब यहाँ पर आ गया पल्स लेंथ। तो ये जो पल्स लेंथ है इसे हमने 1500 मिली सेकेंड कर रखा है। तो इसका मीनिंग क्या हुआ, तो इसे हम 500 मिली सेकेंड से लेकर 5 सेकेंड तक हम सेट कर सकते हैं। और इस फीचर के माध्यम से हम मोटर को दो बार या तीन बार भी रन करवा सकते हैं। अब हम वापस इस बटन को प्रेस करते हैं। अब देखिए यहाँ पर आ गया आइटम नंबर। तो यहाँ पर हमने टोटल दो मोटर्स यूज़ में ले रखी है और नंबर ऑफ़ आइटम्स थर्टी है, तो टोटल क्वांटिटी हमारे पास सिक्सटी हो जाएगी। तो अभी हम इसे थर्टी रहने देते हैं, लेकिन हम इस बटन के माध्यम से इसे सेट भी कर सकते हैं। तो इसकी मिनिमम वैल्यू वन है और मैक्सिमम वैल्यू जो है वो फिफ्टी है। और इसके अलावा आपकी कोई रिक्वायरमेंट होती है, आपको अगर और ज़्यादा क्वांटिटी का चाहिए तो उसके अकॉर्डिंग हम कोड को आपके लिए मॉडिफाई कर सकते हैं। बट जनरली जो vending machine होती है उनकी रेंज यही होती है। अब हम इस बटन को फिर से प्रेस करते हैं। अब ये देखिए ये टाइम आउट है। इस टाइम आउट का मीनिंग ये होता है कि जब भी आप यहाँ पर कॉइन्स डालते हैं तो जैसे कि सपोज़ कीजिए इसमें पाँच रुपये हमने सेट कर रखा है और अब आपने एक एक रुपये के कॉइन डाले हैं तो आपको पाँच कॉइन डालने होंगे। तो इस कंडीशन में क्या होगा कि आपने चार रुपये तो डाल दिए, बट अगर पाँचवा कॉइन आपने नहीं डाला तो ये क्या है कि इतने सेकंड तक वेट करेगा और अगर उसके बाद हम कॉइन नहीं डालते तो ये टाइम आउट हो जाएगा। इसका मतलब ये है कि आपको फिर से इसमें पाँच का कॉइन डालना पड़ेगा। जैसे कि कोई कस्टमर है, उसने मान लो कि एक रुपया डाल दिया और उसके बाद में वो चला गया, तो उस कंडीशन में मशीन एंगेज हो जाएगी। मतलब कि कोई दूसरा कस्टमर आएगा तो फिर उसको उसके आगे से यूज़ नहीं ले पाएगा वो। तो इस कंडीशन में हमने ये दस सेकंड का टाइम आउट रखा है, तो उसको जो कॉइन्स है वो दस सेकंड के अंदर डालने होंगे। और इसे भी हम एक सेकंड से लेकर तीस सेकंड तक हम सेट कर सकते हैं। तो ये इसका हमने सारी सेटिंग कर दी है और इसके बाद में ये insert five rupees coin and available sixty आ गया है यहाँ पर। तो दोस्तों ये हमारा जो फर्स्ट प्रोडक्ट है इसका हमने जो डेमो वीडियो बनाया है, तो आप इस सर्किट को हमसे परचेज़ कर सकते हैं और परचेज़ डिटेल जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आपको ये पीसीबी जो है इस तरह की मिलेगी और यहाँ पर सारे कंपोनेंट की सोल्डरिंग होगी और आप चाहे तो ये जो है एलसीडी के साथ में ले सकते हैं। तो अगर आप एलसीडी के साथ में लेंगे तो इस तरह से यहाँ पर एलसीडी फिट होकर आएगी और यहाँ पर प्रॉपर स्पेसर लग के और यहाँ पर स्क्रू लगेगा, जैसे कि इसमें लगाए गए यहाँ पर स्क्रू है, तो ठीक इसी तरह से इसकी फिटिंग होगी। और ये दो बटन होंगे, इनके माध्यम से आप कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। तो ये आपके जो पैनल है, जो भी बॉक्स होगा vending machine का, उसमें इस तरह से लगेगा।
और दूसरी तरफ इसमें ये जो है वोल्टेज रेगुलेटर है फाइव वोल्ट का, और आप इसके इनपुट में ट्वेल्व वोल्ट दे सकते हैं। और एक बजर है और यहाँ पर और कुछ कंपोनेंट्स है। तो आप ये पूरी पीसीबी हमसे परचेज़ कर सकते हैं। और आप इस पीसीबी को sanitary napkin vending machine में यूज़ ले सकते हैं या फिर कैरी बैग vending machine में यूज़ ले सकते हैं। और इसके अलावा आप काफ़ी तरह के जैसे soda vending machine आती है तो उस तरह के काफ़ी अलग अलग प्रोडक्ट होते हैं, तो आप इसे कहीं भी यूज़ में ले सकते हैं। और आपको अगर कस्टमाइज सर्किट या फिर कस्टमाइज प्रोडक्ट चाहिए तो भी आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, तो हम आपकी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग वो प्रोडक्ट डिज़ाइन करके आपको दे देंगे। तो चलिए दोस्तों, आपको ये प्रोडक्ट कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइए। और अगर आपके कोई सुझाव है या फिर आपको इस प्रोडक्ट से रिलेटेड कोई चीज़ समझ में नहीं आई है तो कमेंट में बताइए, हम अगले वीडियो में इसकी पूरी डिटेल बताएंगे। और साथ ही अगले वीडियो में हम इस कॉइन एक्सेप्टर के बारे में बताएंगे कि इसमें कॉइन कैसे सेट होते हैं। इसमें टोटल छः टाइप के कॉइन सेट हो सकते हैं। तो जैसे पाँच रुपये के कॉइन होते हैं वो हम सेट कर सकते हैं, दो रुपये के कर सकते हैं, एक रुपये के या फिर दस रुपये के भी कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं नए वीडियो में किसी नए प्रोडक्ट के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।